आज मैं आपके साथ शेयर करूंगे फिश करी की रेसिपी जिसको हम बनाने वाले हैं एकदम सिंपल और इजी बे में बहुत ही टीस्टी बनेंगी तो चिली देख लेते हैं इस रेसिपी को हमने कैसे बनाया फिश करी बनाने के लिए हमें यहां पर चाहिए 500 ग्राम फिश हमन बन फो टीस्पून नमक और हलके हातों सो हमें इसको मिक्स कर लेना है रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीस एक लाइक जरूर कर दीजेगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर कीजेगा अब देखिए अच्छे से हमने मिक्स कर लिया था अब यहां पर हमन बन फो टीस्पून मैथी दाना बहुत अच्छा फ्लीवर आएगा जुरूर रैट कीजेगा मैथी दाना हलका सा क्रेकल हो गया तो इसमें हमने फिश के जो हमने पीसे में मसाला लगा कर रखा हुआ था वह एट कर देने और देखिए अब एक साइट से हमें दो मिनट फ्रा प्रैध पेस्ट बने आप फिश rapidly निकाल लेता है कि इस तरह फ्राइड करने से फिश बहुत ही टेस्टी बनेगी तो यहाँ पर देखिए श्यक्ति अच्छे अच्छे से फ्राई हो छुकिक तो इसको हमने प्लेग में निकाल लेना है कर अब जो ऑयो है उसी दो आए बर paste बनाली जीएगा अब इसमें आड कर देना है एक टेडल स्पून भरत कर अद्रकलाहसुन का paste प्याज में प्याज दरकलेशुन के paste को अच्छे से भूनना है बहुत a chunky से I love Color Change हो जाए प्याज का Golden सब्सक्राइब अब यह अच्छे से घलर चेंज हो अगर आप दही एड नहीं करना चाहते हैं तो आप 2 टमाटर को मीडियम साइज के लेकर मिक्सिजार में पीस लीजेगा और इसी टाइम पर दही की जगा एड कर दीजेगा अब अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है यह देखिए भून लिया है दही के साथ मसाले को तो बहुत अच्छे से भून चुका है और अब इसमें एड करना है मैं नमक तो यहाँ पर मैं वन टी स्पून नमक एड कर दूँगी और इसके बाद यहाँ पर हमें हाफ कप पानी एड कर दिया है और इसी के साथ ही बन टिबल स्पून कसूरी में अठी एक कर देनी है और थोड़ा सा हाथों से रप करकर डालेंगे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा तो यहां पर अच्छे से मिक्स कर लेना है अगर आपने अभी तक इंस्ट्राग्राम और फेस्बुक का फॉल बूं लेना है जितना हम अच्छा मसाला भूनेंगे उतना ही करी में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा तो यहां पर देखिए मसाला चे से बुन चुका तो अब इसमें एक कप पानी कर देंगे करी के लिए आप जैसी भी करी पतली यह थोड़ी थिक चाहते हैं तो कम पानी पर पकाएंगे दस मिनट पकाना है उसे जादा नहीं पकाना है तो दस मिनट वह चुके थे यह देखिए लो फ्लेम पर पकते हुए तो अको लेते हो यहां पर अमने फ्लेम को बंद कर दिया और अब एट कर देना है मैं हाफ टीश्पून गरम मसाला पावडर और वन हेंट करी बनकर रैडी हो चुकी है पर्फ्रेक्ट फिश करिए तो जुरू ट्राइ कीजिएगा अब सर्व कर लेते हैं तो यह देखिए मसाले की थिकनेस आप देख सकते हैं बहुत अच्छी आई है और यहां पर फिश भी बहुत अच्छी बहुत टेस्टी बनी है तो सभी को ब क्या चुकी है अच्छी आई है जाउड़ आप लेगार यह देखिएपलाइ।